प्यारे स्टूडेंट, आज के इस वीडियो में हम आपको रीडिंग ऑफ ड्राइंग बताएंगे। रीडिंग ऑफ ड्राइंग के बारे में समझाएंगे कि ड्राइंग कैसे पढ़ते हैं। चलिए सबसे पहले हम एक आइसोमेट्रिक व्यू दिया हुआ है, सबसे ऊपर में उदाहरण two point two, two point three के ऊपर, इसमें A B C D E और एफ मार्क किया हुआ है सरफेस को। अब देखिए मेरा इसको कैसे फर्स्ट एंगल में इसको ड्रॉ किया गया है। तो फ्रंट, फ्रंट को देखिए सबसे पहले तो यहाँ कोडिंग किया हुआ है, A B C D E F में का कोड फ्रंट में one three five to six है, यानी अगर आपके फ्रंट साइड में ए अक्षर पड़ता है तो उसका कोड वन होगा, अगर फ्रंट में बी पड़ता है तो थ्री होगा, सी पड़ता है तो फाइव होगा, डी पड़ता है तो टू होगा और ई पड़ता है तो सिक्स होगा। तो ऐसे ही सबसे पहले फ्रंट नंबर ए का वन होगा, उसके बाद मेरा डी पड़ता है तो फ्रंट में डी का कोड कितना है, टू है, तो टू इंडिकेट किया गया है। और जो फाइव फोर थ्री और सिक्स इंडिकेट किया गया है तो सबसे पहले फाइव देखते हैं किसका कोड है। फाइव किसका कोड है, सी का। तो ए के बगल में, ये ए के बगल में जो सी वाला सरफेस है, सी वाली सरफेस की लाइन का कोड फाइव है, तो उस, उस लाइन को फाइव से इंडिकेट किया गया है। उसके बाद ऊपर जो प्लान वाला एफ है, एफ का कोड फोर है फ्रंट साइड में, और एफ वाली एक लाइन भी ऊपर से टच कर रही है तो उसको फोर से इंडिकेट किया गया है। तो आप देख पा रहे हैं इस वीडियो में कि ड्राइंग को हम लोग पढ़ने का ये तरीका कैसे कोडिंग करके बहुत ही सरल भाषा में समझाया गया है। उसी तरीके से अब चलते हैं साइड व्यू में अपने। देखिए साइड का साइड लिखा हुआ है, साइड में मेरा बी दिख रहा है, साइड में बी और सी दो चीज़ दिखेगा। तो साइड में चलते हैं, साइड एस, एस यानी साइड होता है, साइड में बी का कोड कितना है थर्टीन, तो उसको थर्टी से इंडिकेट कर दिया गया है। और सी, सी का कोड कितना है साइड में फोर्टीन, तो उसको फोर्टीन से इंडिकेट कर दिया गया है। और बाकी सारी जो लाइनें हैं फिफ्टीन, सिक्सटीन, सेवनटीन, एटीन, वो जो है कि बी में डी वाली भी लाइन थोड़ी सी दिख रही है, तो डी का कोड साइड में फिफ्टीन है, तो फिफ्टीन, सिक्सटीन, सेवनटीन, एटीन को भी इंडिकेट किया गया है, वो लाइनें हैं सरफेस वाली। ऐसे ही चलते हैं प्लान, प्लान यानी टॉप व्यू।
टॉप व्यू में जो आपको दिखाया गया है, उसमें टॉप व्यू में जो देखिए सबसे पहले प्लान में देखते हैं क्या क्या दिख रहा है। टॉप से मेरा एफ और ई दिखेगा, क्या एफ और ई। तो एफ का कोड टॉप में है एट, प्लान पी, पी यानी प्लान, तो एफ का कोड प्लान में है एट और ई का कोड प्लान में है सेवन। तो देखिए एफ को एट से और ई को सेवन से यहाँ कोडिंग किया गया है, इंडिकेट किया गया है। और बाकी जो सारी लाइनें हैं, जैसे जो मेरी एफ वाली लाइन है वो सी वाली सरफेस को, वो सी वाला सरफेस की लाइन भी उसको छू रही है। तो उस लाइन को इंडिकेट करने के लिए हम प्लान में सी का कोड देखेंगे। तो सी का कोड कितना है प्लान में? ट्वेल्व। पी में, पी यानी प्लान में सी का कोड ट्वेल्व है, तो ट्वेल्व से हम इसको इंडिकेट कर रहे हैं। तो आपने उदाहरण 2.2 देखा, वैसे ही एग्जाम्पल नंबर 2.3 दिया हुआ है। इसमें 2.3 में आपको एक लकड़ी के गत्ते का टुकड़ा जैसा है, इसको भी इंडिकेट कर दिया गया है A B C D E F G H. अब देखिए इसको भी फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन में ड्रॉ किया हुआ है। तो सबसे पहले फ्रंट देखते हैं। फ्रंट से मेरा दिखेगा ए जी सी, क्या ए जी और सी तीन लेटर दिखेगा। अब चलिए इन तीनों लेटरों का कोड हम ढूंढते हैं। तो सबसे पहले फ्रंट में ए का कोड क्या होगा? टू, लिखा हुआ है यहाँ पे कोडिंग। फ्रंट में ए का कोड टू। फिर मेरा दिख रहा है सी, तो फ्रंट में सी का कोड फोर, सॉरी सी का कोड थ्री, फ्रंट में सी का कोड थ्री है। और लास्ट है मेरा जी, तो मेरा फ्रंट साइड में जी का कोड वन है। तो क्लियर हो गया कि वन टू थ्री यानी ए सी और जी फ्रंट साइड में दिख रहा है। उसके बाद नेक्स्ट अगला भी मेरा साइड व्यू में दिखेगा। साइड व्यू में मेरा दिखेगा बी डी ई, तो बी का कोड साइड व्यू में यानी एस, एस यानी साइड, साइड में बी का कोड इलेवन है और डी का कोड ट्वेल्व है। तो इलेवन ट्वेल्व शो कर रहा है साइड व्यू में नीचे। उसके बाद ई, ई सीढ़ीनुमा दिख रहा है, तो साइड व्यू में ई का कोड टेन है, तो उसको टेन से इंडिकेट कर दिया गया है। ऐसे ही प्लान, प्लान को भी दर्शाया गया है। प्लान यानी टॉप से मेरा क्या दिख रहा है, एफ एच और आई। मेरा प्लान से क्या दिख रहा है, एफ एच और आई। चलिए प्लान पी, पी में देखते हैं कि मेरा एफ का कोड क्या है। पी में एफ का कोड है नाइनटीन, तो एफ को नाइनटीन से इंडिकेट किया गया है। एच का कोड है कितना, एच का कोड मेरा पी में है ट्वेंटी तो एच को ट्वेंटी से इंडिकेट किया गया है और आई का कोड है ट्वेंटी वन तो इसको ट्वेंटी वन से इंडिकेट किया गया है। तो इसी तरह से हम ड्राइंग पर पढ़ते हैं और नेक्स्ट जो एक्सरसाइज है इसका स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और स्क्रीनशॉट लेके इसको आप घर से ड्रॉ करके और बढ़िया से पूरा कॉलम भर के लाएँगे। आगे भी हम ऐसे ही एक्सरसाइज आपको करवाते रहेंगे। धन्यवाद।